तो सबसे पहले हमाँ वरिष्ट पत्रकार आया इस वक्त हमारे साहत है प्रेम कुमार जी प्रेम इससवागत थे आपका प्रेम जी लए मंत्री मंदल उत्तर प्रदेश में मिलने वाला योगी सरकार दोका क्या लगता है किस तरह की चीजों पर सबसे ज़्यादा फोकस होगा क्योंकि वादे तो बहुत कर दिये गए उन वादों को पूरा भी करना है तो मंत्री मंदल तो थोड़ा अलग तरीके का रखना ही पड़ेगा ना इस बात को गौरी जी समझे कि उस्तर परदेश में जातिय समीकरण को साधना भी प्राइरेटी होती है किसी सरकार की और आपने भी बताया कि पिछले जो मंत्री परशद में किसे तरीके से वेबन नजातियों को पत्रदेश दिया गया तो हलाके भारती जन्ता पार्टी की और से यह कहा गया कि उन्होंने जाती वर्ग जाती खतम कर दिया और लोगों ने सभी वर्ग के लोगों का वोट मिला वोट मिला एक बात है सही बात है हर वर्ग का वोट मिलेगा तो सरकार कैसे बनीगी मिला है लेकिन जाती खतम हो गई अब उनके पती को कबिनेट में जगह मिलने के आसार है लेकिन वही स्वाति सिंग आज तलाग की अरजी दे रही है अपने पती से तो जो पहले मंत्री थी मैं इसले उदारन दे रहा हूं कि मंत्री थी आज मंत्री नहीं है उनके पती मंत्री है और वो तलाग की अरजी दे रही है तो एक बहुत खराब शुरुआ थी इसको इतांत बेक्टिकत मामला भी नहीं है यह यह चोके मंत्री रही है और उनके पती मंत्री होने वाले हैं इसलिए उदारण उनलेक्ट निये भी है और जान देने जोगे भी है लेखां दोस्ती बात आपने बहुत सही कहीं कि बड़ी जिम्मेदारी चोके इस किनाव में जंग ज करता के प्रती जिम्मेदारी वाली राजमीती का शुरुवात हुई है और यह सरकार इस सरकार के पास मौका है कि वो बेसहारा पश्वों से लोगों को आजाज कराए वो रोज़दार के मुद्दों को एड्रेस करें और जो आज 12 लाग का बैक्लॉग है नियुक्तियां बा जो बारे लाग जो नियुक्तियां है उसको भरने की चुनौपी है और पाकी जो मुद्दे हैं जिसमें महिलाओं का उत्पीडन कम हो महिलाओं की भागेदारी हो सब्ता में और निवेश आए होद्योगिक महाल हो यह सारी चीजे भी प्रातिमिक्ता में रहेंगी हम सरकार क क्या क्या लगता है कि पिछली दफ़ा सरकार की तरफ से यह बार बार इस चीजें कही जाती रहीं खास तर पर चुनाप प्रशार के दर्मियान कि हमें तो पांच साल मिला ही नहीं हमें तो तीन साल ही मिला दो साल तो कोरोना की वज़ा से चला गया सारा फोकस कोरोना पर चल डूलैंट्स करने में लग गया मैं जानना चाहता हूं कि इस बार तो पूरे पांच साल मिलेगा प्रचंड बहुमत के साथ बी जे पी की सरकार यह तो क्या इस पांच साल का जो अनभब होगा जयंते के साहत सरकार का क्या कुछ बिल्कुल अलग चीजे दिखेंगी इस बार जनता को कितना अच्छा फील होगा सरकार को भी काम करने में कितना अच्छा लगेगा ये कुछ यह मुझे लगता है कि बहुत ही छोटा सा लाइन है जिसे समझने की जरूरत है प्रेम जी अच्छा फेट मिला है तो और जीमेदरी की अपे क्शा और अमीद रहेंगी पहले से डेχिए जनतानी जिम्मेदारी से बहुंत दिया पहले से घटी है और विपक्ष की टाकत बढ़ी है तो इसका मतलब है कि सता को जनता निरंकुष नहीं छोड़ना चाहिए विपक्ष के लिए भी जिन्मेदारी है कि वो अपना काम जो है जनता सता को नियंटरेस करने का वो करे तो इस हिसाब से इस बार भारती जनता पर्टी को उसकी सरकार को और अधिक ऐसी भूमिका में आना होगा जो ताकि जनता की उमिदे पूरी इस 2024 का चुनाओ भी है याद लोगस्वाच चुनाओ के मुकाबले बहुत कम बोट मिला है अब तुल्ना की जिए लोगस्वाच में 50 परसंट से ज्यादा बोट बीजेपी को मिले तो अगर इस 50 परसंट पाना है अस्ती में से 70 सिटें या उससे उपर जाना है तो आपको जनता के सामने पर्फॉर्म करन करना पड़ेगा कोई चारा है नहीं नहीं बहुत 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 बात प्रेम जी मैं थोड़ी देर के बाद आता हूं आपके पास